मैंने दो कपड़े लिये हैं लेकिन आपको कपड़ा एकदम कोटन का लेना है जैसा कपड़ा हम अस्तर के लिए इस्तमाल करते हैं कोटन का वो आपको फेवरिक लेना है जिसमें आप आसानी से सांस ले सकते हैं इसकी लंबाई मैंने 8 इंच रखी है और इसकी चोड़ाई मैं साथ इंच रखी है देखिए यह बड़े के लिए बहुती पर्फेक्ट साइज है अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप थोड़ा साथ छोटा बना सकते हैं अब हम इसको एसे बीस सेंटर से मोड़ेंगे और देखिए यहाँ पर हम इसमें एक सवा इंच पर नीचे की साइड से एसे निसान लगाएंगे और यहाँ पर भी इतनी ही दूरी पर लगाएंगे इसके बाद दिखे उपर से हम एक इंचपे ही लगाएंगे एक से पोने इंचपे उपर की तरप लगाएंगे जो खुले वाली साइड है अब इसको हम एसे फोल्ड करेंगे और अब हम दिखे यहाँ से इसकी एसे कटिंग करेंगे गुलाई में और यहां से हलकी सी गुलाई देंगे इसके बार देखिए हम इन दोनों कपड़ों को एसे यहां पर निशान लगाएंगे और दो-दो कपड़े लेंगे हम देखिए और इसमें हम नीचे वाली साइड में यहां पर सिलाई लगा लेंगे इसके बार देखिए यह हमने सिलाई लगा के कम्प्लीट कर ली है आप देख सकते हैं अब हम एक इलाश्टिक लेंगे यह आप देख सकते हैं यह इलाश्टिक है और इसकी जो लंबाई है वो मैंने 8 इंच रखी है अगर आपके पास इलाश्टिक नहीं है तो आप कोई कपड़े की डोरी भी लगा सकते हैं और इस वाली को हम इस साइड में अटेज कर देंगे बहुती इजी है आप इसको 4-5 मिनट के अंदर बना सकते हो अब देखे सीधी साइड को अंदर की तरफ रखते होए हम इस पे सिलाई लगाएंगे और फ्रेंट्स जैसे हम मार्कीट से लाते हैं तो वो हम एक बार ही यूज करते हैं उसको हम धो भी नहीं सकते हैं और उसकी हम प्रेश भी नहीं कर सकते हैं और जो हम घर पे बनाते हैं उसको हम आराम से धो सकते हैं प्रेश कर सकते हैं और देखे अब यहां से मैंने थोड़ा से यह खुला रखा है यहां से हम इसको एसे सीधा करेंगे यह दिखे और अब हम इस पर यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे इसकी किनारी पर सिलाई लगांगे जहां से हमने यह खुला रखा है वहां से भी फोल्ड करके हम इस पर चारो तरफ सिलाई कंप्लेट करेंगे फ्रेंट्स जैसा कि मैंने आपको बताया इसके हम प्रेस कर सकते हैं प्रेस करने से देखे जब गर्माई की वज़े से जो भी हमारे वेसिक टानू रहते हैं वो भी मर जाते हैं तो फ्रेंट्स आप इस तरीके से घर पे बना के बहुती अच्छी तरीके से इनका इस्तमाल कर स सकते हैं देखिए थोड़ा सा आपको अन्दर से डीप रखना है ताकि पहनने पे ये कमटेबल रहेगा और बहुती आराम दायक भी रहता है और आप इसको आराम से वोज कर सकते हो यानि कि धो सकते हो फिर इसकी प्रेस कर सकते हो तो इस तरीके से आप इसको बना के पहन सकते हैं फ्रेंट्स आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो